इतनी कड़कती गर्मी में कैसा मेकअप करें कि मेकअप टिका रहे, बहुत हैवी मेकअप नहीं, क्योंकि गर्मियों में अगर आप बहुत हैवी मेकअप करोगे ना तो बहुत अजीब दिखोगे। बिल्कुल सिंपल लाइट सा वाटरप्रूफ प्लस गर्मियों में सुबह से शाम टिकने वाला बिल्कुल नेचुरल सा लाइट सा मेकअप कभी भी कहीं भी, और ये ख़ास तौर से दोपहर की कड़कती गर्मी के लिए है तो बेस्ट है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने स्किन को हाइड्रेट करना है, जिसके लिए आप गुलाब जल या टोनर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टोनर ले रही हूँ जो है रोज़ गुड वाइब्स का, जो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है, बजट में है, बट रिस्पॉन्सर नहीं है, ठीक है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि टोनर लगा लो जब मेकअप करो तो वो हमारा जो होता है ना पीएच बैलेंस मेंटेन रखता है। मुझे भी पहले यही लगता था, बट अभी मैं आपको बताऊंगी कि वो किस कंडीशन में होता है। पहले आप लोगों को कमेंट करके बताना। तो बस इसको हम लगाएंगे, थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए टाइम देंगे। इसके बाद मेकअप सेटिंग स्प्रे लेना है आपको, कोई भी ब्रांड का ले सकते हो। मैं यहाँ पे फेसेस कनाडा का ले रही हूँ, आपके पास जो ब्रांड हो ना आप वो ले लो। बस ये देखना कि वो आपकी स्किन के लिए बेस्ट है, ठीक है, कोई केमिकल नहीं, आपकी स्किन को हार्म तो नहीं करेगा। इन दोनों को लगा के थोड़ी थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अब थोड़ा सा लाइट वेट मॉइस्चराइज़र, मतलब जो बिल्कुल हल्का हो, हाथ में लो तो वो चिप चिप ना लगे, बिल्कुल लाइट सा लगे। ऐसा आपको नहीं समझ में आ रहा तो फेस पे अप्लाई करिए, दो से तीन मिनट छोड़िए, उसके बाद आप फेस पे हाथ फेरोगे ना तो आपको वो चिप चिप वाली फीलिंग नहीं आएगी, ठीक है। यहाँ पे दस रुपये वाली फ्रूट क्रीम आपको नहीं लगानी है, क्यों? क्योंकि दोपहर का मेकअप कर रहे हो, दिन का मेकअप कर रहे हो तो आपको इरिटेशन हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है। अब यहाँ पे हम कोई फाउंडेशन नहीं लेंगे, सिंपल बीबी क्रीम लेंगे फेयर एंड लवली की। वो इसलिए क्योंकि ये बहुत लाइट वेट होती है, दिन के लिए बहुत बेस्ट है। बट इसको थोड़ा सा हम ऐसा बनाएंगे जिससे जो हमारी बीबी क्रीम है, बीबी क्रीम लगाने के बाद पसीना ना आए, मेकअप ख़राब ना हो। तो बिल्कुल थोड़ा सा, बिल्कुल लाइट सा हम यहाँ पे ले रहे हैं क्या, पैनकेक। ये बहुत अफोर्डेबल है, डेढ़ सौ रुपये मिल जाता है और बिल्कुल ज़रा सा लेना है। अगर हम ज़्यादा लेते हैं तो इसमें हमको moisturiser, serum, aloe vera gel, vitamin E वगैरह वगैरह मिलानी पड़ती है, लेकिन मैंने इतना लिया है कि बीबी क्रीम में ही अच्छे से मिक्स हो गया। आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ज़्यादा होता तो इसमें मुझे कुछ और लिक्विड चीज़ें मिलानी पड़ती, ठीक है। अच्छे से मिक्स करना है थोड़ी सी क्वांटिटी में, इसलिए मैं इसको ऐड करी हूँ ताकि आपका मेकअप ख़राब ना हो, बहुत ज़्यादा मतलब पसीना ना आए, टिका रहे और पसीना भी आए थोड़ा बहुत तो ख़राब ना हो, क्योंकि ये ऑलरेडी वाटरप्रूफ होता है और ये पानी से ही अप्लाई किया जाता है। तो जब आपके फेस पे हल्का फुल्का पसीना आएगा तो उससे ये आपका मेकअप जो है ना वो ख़राब नहीं होगा। बस अब यहाँ पे मैं कोई भी beauty blender blush <laughs> sorry brush नहीं यूज़ कर रही हूँ, सिंपल जैसे आप क्रीम वगैरह लगाते हो डॉट डॉट करके मैंने रखा और अप्लाई कर लिया। आप देख सकते हो कोई हाई मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा मैंने एडवांस लगा है। एक साइड मैंने अप्लाई करके आपको दिखाया, अब मैं दूसरी साइड अप्लाई करके दिखा रही हूँ। बिल्कुल सिंपल और इजी स्टेप है, ठीक है। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, बार बार मत रगड़िएगा, एक ही बार में अच्छे से अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक।
अब जो भी कॉम्पैक्ट हो आपके पास, मैं यहाँ पे मेबलिन फिटमी का कॉम्पैक्ट ले रही हूँ। ये बहुत अच्छा है, अफोर्डेबल है और बहुत अच्छी इसकी पिगमेंटेशन है, अच्छे से लग जाता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हम फिर से फॉलो करेंगे मेकअप सेटिंग स्प्रे का, वही, ताकि मेकअप जो हमारा इसे लॉन्ग लास्टिंग रहे, टिका रहे और अच्छा रहे। मतलब जो जो स्टेप मैं फॉलो कर रही हूँ वो करना है, बस कुछ ही स्टेप हैं, ठीक। अब इसको छोड़ देंगे ताकि हमारा मेकअप एक जगह सेट हो जाए, ठीक। अब एक सिंपल एब्रो पेंसिल लेनी है और इसको अपने एब्रो पे अप्लाई करना, बिल्कुल हल्का हल्का सा, बहुत ओवर नहीं, क्योंकि आप दिन में जा रहे हो तो बिल्कुल नेचुरल रखना है, लाइट रखना है, ठीक। दोनों ही एब्रो को अच्छे से सेट कर लेना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो पीएच बैलेंस मेंटेन करता है, जब आप टोनिंग रोज़ करते हो ना, तब ये रोज़ टोनर जो होता है ना, हमारे पीएच बैलेंस को मेंटेन करता है। बट अगर आप एक दिन करते हो, जब मेकअप करते हो, तो बस वो आपकी स्किन को हाइड्रेट करके रखता है, पीएच बैलेंस को मेंटेन नहीं करता। पीएच बैलेंस को कब मेंटेन करेगा, जब आप रेगुलर यूज़ करोगे, ठीक। अब यहाँ पे फेसेस कनाडा का काजल, ये काजल इसलिए क्योंकि ये काजल बहुत अफोर्डेबल है, काफ़ी देर तक चलता है और टिका रहता है, फैलता नहीं है आपकी आंखों में। अब गर्मी का टाइम है, बाहर निकलोगे काजल फैलेगा तो वो आपको <laughs> होता है ना कि अजीब सा दिखना, जैसे लगेगा डार्क सर्कल वगैरह हैं। अब मैं इसी से लाइनर अप्लाई कर रही हूँ, कोई मस्कारा कोई फॉल्सिस कुछ नहीं, ठीक है। तो अगर आप वाटर प्रूफ है तो आप वो यूज़ कर सकते हो मस्कारा, ठीक। तो मैं कोई मस्कारा नहीं, इसी काजल से मैंने हल्का सा टच दिया ताकि देखने में लुक अच्छा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे थोड़े से अपने लिप्स को हाइड्रेट करूँगी। यहाँ पे मैं उठ गई थी क्योंकि मुझे दूसरी वीडियो शूट करनी थी। नॉर्मल सी लिपस्टिक को वाटर प्रूफ लॉन्ग लास्टिंग कैसे बनाएं जो सुबह सब सुबह से शाम तक चलती रहे, इसलिए मैं ये ट्रिक अलग से रिकॉर्ड की हूँ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अगर आप लोगों को देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, बट दो से चार दिन के बाद मिलेगा, क्योंकि अभी तो मैं ये शेयर करूँगी, उसके बाद वो जब भी करूँगी लिंक दे दूँगी, ठीक है। तो अभी हम फटाफट से रेडी हो गए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये एक्चुअल में वाटरप्रूफ है या नहीं, क्योंकि बिल्कुल मैंने थोड़ी सी क्वांटिटी में ये मेकअप किया, मेकअप प्रोडक्ट लेके। सेकंड चीज़ मैं आपको बता दूं, जो बोल रहे थे कि पसीना नहीं आता, तो जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करूँगी ना लिपस्टिक वाली, तो वहाँ पर कोई फ़ैन नहीं है, कोई कुछ नहीं, क्योंकि फ़ैन ऑफ है। और आधे घंटे बैठ कर मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड की है, एक भी पसीना नहीं, और इतनी कड़कती गर्मी में। आपको भी पता है कि इस टाइम में बिना फ़ैन, बिना एसी, बिना पंखे के कोई नहीं रह सकता। तो आप देख सकते हो अभी मैंने यहाँ पे पानी डाला है और अब मैं यहाँ पे कट नहीं कर रही हूँ। कट मैं इस वजह से नहीं कर रही हूँ क्योंकि बहुत लोगों को थोड़ा सा होता है डाउट, इधर का उधर, उधर का इधर। तो बस अभी मेरी लिपस्टिक भी आप देख सकते हो जैसी की तैसी है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे वो क्या बोलते हैं, हैंकी वगैरह लेके नहीं बैठती हूँ। फिर मैं बाबू से बोल रही थी बेटा मुझे दे दो, तब तक मैंने कहा अपने हेयर को मैं पीछे कर देती हूँ। और कॉम भी मैं अपने फोरहेड पे रख रही हूँ, लेकिन मेकअप जो है ना नहीं निकला है, आप देख सकते हो बिल्कुल स्मूथली मतलब पानी जो है ना स्मूथली निकल गया है और मेकअप मेरा जैसा का तैसा। यकीन मानो एक बार ट्राई करना, बट आपको बहुत हैवी प्रोडक्ट फेस पे नहीं लगाना अगर आप दिन में जा रहे हो तो इस चीज़ का ध्यान रखना, बिल्कुल लाइट सा लगाओ, वो थोड़ी देर में खुद ही खिल कर आ जाएगा, ठीक। अब मैं यहाँ पे अच्छे से ये देखिए पोंछ रही हूँ। अब इससे बड़ा प्रूफ क्या है, फिर भी मेरा मेकअप जैसा का तैसा टिका हुआ है। सो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कोई और रिक्वेस्ट हो तो कमेंट कीजिए।